Hello guys and welcome back to touch in India और आज हम सीखने वाले हैं OOP concept के बारे में अब इस concept को सीखने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ एक concept काफी बदनाम है इंडिया में जैसे कि मैंने देखा है और सुना है कि काफी सारे लोग बोलते हैं मुझे बिल्कुल समझ में आता इसका सबसे वड़ा रीजन ही है क्योंकि आपने कभी ट्राइ नहीं किया जब आप ट्राइ करेंगे तो आपको समझ में आएगा तो मेरी आपसे request है कि आप इस concept को try करें तब ही आपको समझ में आने वाला है इस concept की दूसी चीज़ इसमें बहुत सारी चीज़ें होती लेकिन जो सिर्फ दो important होती हैं हम सिर्फ वही पढ़ने वाले हैं आगे भी हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे लेकिन जो दो important चीज़ें जिसके बिलाँ ये concept बिलकुल नहीं है हम सिर्फ वही पढ़ने वाले हैं आज के वीडियो में तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसकी full form जो होता है उपका full form होता object oriented programming इसका मतलब आप जैसी समझ सकते हैं object oriented programming मतलब object पे oriented है हमारी पूरी programming मैं इसकी और simple definition लिखी revolves around object मतलब एक ही चीज़ है कि हम object पे oriented हैं या फिर हम object के इर्द गिर्द ही गूमने वाले हम कहीं और नहीं जाने वाले तो ये सबसे बड़े चीज़ है कि object oriented programming की हम जब भी बात करेंगे तो हम एक object की बात करेंगे फिर हमारे पास पहली important चीज़ इस concept की हो है class class एक तरीके से हम बोलें तो collection of objects होता है अब ही के लिए आप सिर्फ इतना याद रखिए कि collection of objects होता है जब हम object समझेंगे तो आपको class भी समझ में आ जाएगा तो एक तरीक से superset होता है और collection of objects होता है जिसकी similar behavior से similar properties होती है तो एक तरीके से जैसे हम मांग लें कोई भी object है तो objects की जैसे कोई particular object की particular property है और वो वैसी वैसी 10 objects की similar properties हैं तो हम उनके collection को कहेंगे class फिर हमारे पास एक object आता है तो जैसे कि हमने एक example लिया था हमारे पास जो 10 objects हैं जिनकी similar properties हैं और उसमें से हम एक object निकालने obviously तो वो एक object बन जाएगा तो वो जो single object है हम उसे एक object बोलते है तो हमारा object पार्ट होता है class का लेकिन उसकी खुद की properties होती है मैंने एक example के लिए gender, name, age, date of birth लेकिन मैं अगर यहां पर आपकी बात करता हूँ आप right hand side पर देखे तो आपका एक नाम है आपकी age है आपकी date of birth है और आपका gender है तो अगर मैं सिर्फ आपकी बात करता हूँ तो आप हमारे इस programming concept में object हुए लेकिन मैं आप जैसे सारे human beings की बात करता हूँ तो human beings हमारी class होती है मैंसे और अच्छे से explain करना चाहता हूँ अगर आप मैंने जैसे आपको पहले बताया था कि अगर हम सारे objects जैसे आप हैं आपके बहुत सारे दोस्त हुए अगर हम सब को हम एक साथ खड़ा करते हैं तो हमें एक human being class बन जाएगी क्योंकि सब की एक similar properties है उनका एक नाम है, उनकी एक age है उनकी date of birth है, उनका एक gender है particular लेकिन अगर उसमें से हम किसी भी एक बंदे को उठा लें और उसकी जब हम properties देखेंगे उसका खुद का एक नाम होगा, age होगी, date of birth होगा और gender होगा तो उस particular इंसान को हम बोलेंगे वो एक तरह particular इंसान को हम programming concept में बोलेंगे object, लेकिन अगर उसे हम उस सारे जुन में रख देंगे तो उन सब को मिलाके हम class बोलेंगे, तो difference बिलकुल भी नहीं है, class होती है collection of objects जिनकी similar properties होती है, और उसी class का एक object जिसकी कुछ property होती है उस single part को हम object बोलते हैं तो चलिए अब हम code करके देखते हैं सबजने की कोशिश करते हैं इसका मतलब क्या होता है चलिए guys तो हम classes के बारे में सीखते है class क्या होती है, sorry class कैसे बनाते हैं और उसका object कैसे बनाते हैं तो हम सिर्फ इस वीडियो में ये सीखने वाले हैं इस वीडियो में मैं जो करने वाला हूँ उस शायद आपको समझ में ना आए क्योंकि मैं उसे explain नहीं करने वाला हूँ हम इसके बारे में जो हम concept आज मतलब एक तरीके से class के अंदर के जो concept होते हैं वो आगे जाके सीखेंगे क्योंकि मैं चाहता हूँ कि यह मैं धीरे धीरे आगे बढ़ू एक बार मैं आगे ना बढ़ू बहुत सारी चीज़े होंती ही class के अंदर तो आज हम सिर्फ class को बनाना सीखेंगे और class को कैसे use करते हैं वो सीखेंगे तो हम यहाँ पर बनाते हैं एक तरीके से क्योंकि हम class बना रहे हैं सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बता दू हमने अभी तक जितनी भी coding करी हमने class के अंदर ही करी लेकिन हमने class की तरह उसे coding नहीं किया हमने procedural way में उसे code किया procedural way मतलब top down approach लेकिन object oriented का जो approach है वो होता है bottom to up मतलब नीचे से उपर जो और procedural का होता है उपर से नीचे तो हमने भी वो procedure अपना है लेकिन अब हम अपना आने वाले हैं class का procedure आप देख सकते हैं मैं चाहूँ तो एक new file में बना सकता हूँ लेकिन वो मैं बाद में बाद में अगले वीडियो से बनाने वाला हूँ मैं इसी file के अंदर करूँगा मतलब class जो आज बताने वाला हूँ इसी file के अंदर बनाने वाला हूँ जिसका नाम है program.cs जो आपको drop, sorry आपको जो link मिलेगी उसमें आप देख सकते हैं अब एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ अभी मैं जो भी code करने वाला हूँ मैं इस name space के braces के अंदर करने वाला हूँ तो आप please उसे ध्यान दीजएगा हो सकता है कि आप उसे miss करते हैं मैं आपको एक चीज़ बताना चाहरा हूँ कि मैं जो भी coding करने वाला हूँ वो इस brace के उपर करने वाला हूँ इसके आगे आगे नहीं करने वाला हूँ तो अब हम सबसे पहले class बनाते है class human being हमने class बनाई यह होता है simple class बनाना आप देख सकते हैं हमारी class बन चुकी काफी simple है class बनाना अब इसके अंदर की जो coding है वो हम करते हैं आज के लिए हम सिर्फ hello world का program बना रहे हैं इस class बाला तो हम एक simple program बनाएंगे शायद यह आपको समझ में आए मैं क्या कर रहा हूँ लेकिन नहीं आएगा तो कोई बात नहीं हमें से आखे सिखेंगे होता क्या यह मैं लिखूंगा public hello world public void मैंने hello world लिखा और मैंने लिखा console.rightline hello from class मैं इतना सा code लिखा बस खतम हमारे code खतम हो चुका क्लास में जो आज हम करने वाले हैं हमारा code खतम हो चुका मैं इस class को use कैसे करूंगा तो मैं यहाँ पे लिखूंगा human being hb मैंने अब मैं इसका एक object बना रहा हूँ new human being और मैंने अब लिखा hb.hello world actually मुझे इसे short form में लिखने चाहिए क्योंकि एक तरीके से जो मेरे naming convention वह हैं कि हम जब भी class लिखने वाले हैं तो हम class को capital letter से start करें camel casing और जो भी हम जो भी उसके functions हैं उसको short form sorry small letter से start करें तो हम यह आप लिखेंगे hello hello world हमने से complete किया यह हमारा सिर्फ class का code हुआ तो अब देख सकते हैं हमने सिर्फ आज यहाँ पर यह code किया है और एक दो नई नही लाइन लिखी है यह अब इसके बारे में आगे बताऊंगा आपको इस वीडियो में मैं नहीं बताना चाहता हूँ अभी मैं सिर्फ इस code को run करूंगा शायद आपको समझ में ना है क्या हुआ लेकिन कोई बात नहीं हम आगे और जाने के तो मैं से run करने वाले हूँ औ नाम की फिर हमने उसके अंदर एक function बनाया classes में हम function को एक तरीके से method बोलते हैं या फिर property बोलते हैं तो अभी हम आगे जानेंगे तो हमने आप एक function बनाया hello world उसके अंदर मैंने simple line लिखी console.right line hello world from class human being फिर इस line में मैंने human being नाम class लिखी sorry उसका नाम लिखा फिर उसका एक object बनाया है hb नाम से कुछ भी दे सकते हैं object का नाम फिर हमने लिखा equals to new human being और फिर हमने लिखा hb.hello world तो यह simple हमारा starting phase है classes का इसके अंदर हम बहुत सारी चीज़े सीखने वाले हैं class और object के बारे में तो thank you guys for watching and see you in the next video